हाई गाईज वेलकम यू ओल वन्स अगें तो आज के इस वीडियो में हम लोग मल्टिप्लेक्स्ट सेवें सेग्मेंट डिस्प्ले को इंटर्फेस करेंगे अपने एट मेगा एट माइक्रो कंट्रोलर के साथ अगर आप लोगों को नहीं पता जो हम लोगों की मल्टिप्लेक्स्ट सेवें सेग्मेंट डिस्प्ले के बारे में बताया है फिलाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले हम अपने सरक्रीट डाइग्राम को समझ लेते हैं यहाँ पर हम लोगों की जो multiplexed 7 segment display की data lines हैं इनको हम लोग port D के साथ connect करने वाले हैं ठीक है और यहाँ पर आप देख पाएंगे जो हम लोगों की first data line है या फिर A जो है इसको हम लोगों ने PD 7 से connect किया है B को हम लोगों ने यहाँ पर PD 6 से connect किया है and so on जो हम लोगों की DP है इसको हम लोगों ने PD 0 से connect किया हुआ है और इसके बाद हम लोगों की जो 7 segment की select lines हैं इनको हम लोग अपने port C में connect करने वाले हैं यहाँ पर हम लोगों की total 4 select lines हैं तो first जो 7 segment है इसकी जो select line है इसको हम लोग PC PC1 से connect करने वाले हैं, second वाली की select line है, इसको हम लोग PC2 से connect करेंगे, third वाली को PC3 से और fourth को PC4 से connect करने वाले हैं, और यहाँ पर आपको एक चीज और ध्यान देनी है, फिलाल हम जो micro controller है, इसको external crystal oscillator से run कर रहे हैं, और इस oscillator की जो frequency है, वो 12 MHz है, तो इसके बाद देखी हम लोग seven segment display है, इसमें हम लोग one print करना चाहते हैं, second वाले में two print करना चाहते हैं, third में three और fourth में four print करना चाहते हैं, तो इसके बाद हम लोग programming देख लेते हैं, अपनी multiplexed seven segment display की, so programming में सबसे पहले हम लोगों को जो अपना CPU है, उसकी frequency define करनी होगी, फिलाल हम लोग यहाँ पर 12 MHz की frequency use करने वाले हैं, तो उसके corresponding आपको यहाँ पर hash define f underscore CPU 12 MHz लिखना होगा, इसके बाद हम लोग यहाँ पर avr slash io.hnam की जो header file इसको include करेंगे, और secondly हम लोग यहाँ पर delay को use करना चाहते हैं, तो उसके corresponding आपको util slash delay.hnam की header file को भी include करना पड़ेगा, और इसके बाद हम लोगों क पास यहाँ पर main function है, so main function के अंदर सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पर unsigned entity type का एक array बनाया है, जिसका नाम digit है, ठीक है, और यह जो हम लोगों का array है, इसके अंदर basically हम लोग 0 से लेके 9 तक की जो digits होती है, उनका जो patterns होता है, उसको store करने वाले हैं, और फिलाल हम लोग ज लिखने होंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह जो हम लोगों का है fc, यह 0 का pattern है, फिर 6 0 जो है 1 का pattern है and so on, आपका जो f6 है वो 9 का pattern है, तो 0 से लेके 9 तक के जितने भी patterns हैं, उनको आप लोगों ने यहाँ पर store कर लिया, इसके बाद हम लोगों ने is equal to 0xff लिखा है, यह फिर आप कह सकते हैं, आप लोगों ने यहाँ पर जो port d है, उसको output define किया है, ऐसा इसलिए क्योंकि हम लोग जो 7 segment display है, उसको port d से ही connect करने वाले हैं, ठीक है, नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर ddrc is equal to 0b0011110 लिखा, यह फिर आप कह सकत आप लोगों ने यहाँ पर PC1, PC2, PC3 और PC4 को output define किया है, और इनको हम लोगों ने output define इसलिए किया, क्योंकि यहाँ पर हम लोग अपनी जो select lines हैं, उनको connect करने वाले हैं, नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर while one loop है, या फिर आप कह सकते हैं, हम लोगों के प post में one transmit करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर जो select line one है, इसको low करना पड़ेगा, और बाकी जो select lines हैं, इनको आपने high रखना पड़ेगा, तो ऐसा करते ही हम लोगों का यहाँ पर जो first वाली seven segment display है, वो activate हो जाएगी, बाकी जो हम लोगों की तीन seven segments है वो deactivate mode में रहेंगी, तो इससे के लिए आप लोगों ने आपर port c is equal to 0b0011100 दे दिया, next इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो भी आप यहाँ पर first seven segment में data transmit करना चाहते हैं, उस data को हम लोग transmit करवाएंगे port dk through, तो यहाँ पर आप लोगों ने लिखा port d is equal to digit 1, तो यहाँ हम लोगों का जो digit नाम का array है, इसका जो first element है, इस element को हम लोग यहाँ पर port d में भेज रहे हैं, तो इसका simply मतलब यह है कि यहाँ पर आप लोगों का जो one है, उसका जो pattern होगा आपका, वो port dk through transmit होगा, और seven segment में जाएगा, ऐसा करते ही हम लोगों का यहाँ पर क्या हो जाए next, इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर एक delay देना है, अब यह जो delay है, यह वैसे आपका 10 millisecond से कम ही होना चाहिए, हम लोगों ने 5 फिलाल रखा है, but फिलाल में इसको 5 ना करके 500 कर लेता हूँ, क्योंकि मैं आप लोगों को थोड़ा सा समझाना चाहता है, exactly यह जो delay है, इस इसके बाद हम लोगों को second जो 7 segment है, इसमें data भीजना है, तो उसके corresponding आप लोगों को यहाँ पर जो port C की PC 2 pin है, इसको 0 देना होगा, बाकियों को आपने 111 देना होगा, तो आपने port C is equal to 0B 0011010 दिया, तो इससे आप लोगों का basically जो select line second है वो 0 हो जाएगी, यह फिर आप कह स सकते हैं, आप लोगों ने यहाँ पर जो second वाली 7 segment है, इसको activate के आप बाकियों को deactivate कर दिया, इतना करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर फिर से अपना data भीजना होगा 7 segment में, तो आप लोगों ने आपर port D is equal to digit 2 लिखा, तो यहाँ पर जो हम लोगों का digit नाम का array है, उ और आप लोगों को वहाँ पर जो second वाली display है, वहाँ पर two print होके दिख जाएगा, next इसके बाद फिर से आप लोगों ने यहाँ पर delay देना है, फिलाल इसको मैं 500 कर रहा हूँ, ठीके, फिर इसके बाद आप लोगों यहाँ पर जो हम लोगों की third select line है इसको zero करेंगे, बाकि आप लोग यहाँ पर क्या करेंगे, जो third वाली seven segment है, उसमें data आप देना चाहते हैं, उसको आप लोग यहाँ पर port d में लिख लेंगे, तो आप लोगों ने यहाँ पर digit जो array है, उसका third element है, आप लोगों यहाँ पर transmit किया, यह फिर आप कह सकते हैं, जो three है, उसका pattern आप ल जाले, ठीक है, उसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर sl4 या फिर pc 4 जो है, उसको zero करना होगा, बाकी हम लोगों का pc 123 को आप one रखेंगे, और इसके बाद आप लोगों यहाँ पर port d जो है, इसमें array का जो fourth element है, उसको भेजेंगे, या फिर आप कह सकते हैं, जो fourth हम लोगो का digit है, उसका pattern यहाँ पर आप भेजेंगे, तो इससे basically आप लोगों का जो fourth वाला seven segment है, महाँ पर four display हो जाएगा, और इसके बाद again हम लोग यहाँ पर यह जो delay है, इसको 500 फिलाल कर लेते हैं, तो यह हम लोगों का एक basic सा program है, multiplexed seven segment display का, अब इसके बाद हम लोग इसको यह hex file है, इसको select करना है, और इसके बाद इसको okay press कर देंगे, इसके बाद हम लोग यहाँ पर run करते हैं, तो आप देखी हम लोगों का यहाँ पर 500 millisecond के लिए one print हो रहा है, फिर two print हो रहा है, फिर three और four यहाँ पर print हो रहा है, अलग-अलग seven segment displays में, ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर ऐसा output तो फिलाल चाहते नहीं है, ठीक है, हम लोग क्या चाहते हैं, कि जो यहाँ पर चीज़े display हो वो एक साथ हो, यहाँ पर one by one चीज़े हो रही है, ठीक है, तो अगर आप चाहते हैं, कि यह सारी चीज़े आपको एक साथ visible हो, तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर जो delay है ना, इसको थोड़ा सा कम करना पड़ेगा, तो इसको अगर आप यहाँ पर 50 करते हैं, तो इसके बाद देखते हैं, क्या यहाँ पर होता है, तो अब यहाँ पर देखिए, यह जो speed है, हम लोगों की थोड़ा सा बढ़ गई है, बढ़ फिर भी हम लोगों को एक स तो इसको हम लोग अभी 5 कर लेते हैं, तो जैसे आप इसको 5 करेंगे, तो उसके बाद आप यहाँ पर output देखना चाहें, तो देख सकते हैं, अब हम लोगों को यहाँ पर देखिए, exact output मिलेगा, मतलब कि यहाँ पर चीज़े बहुत fastly transmit हो रही होंगी, बट जो human eye है, उसको यह चीज़ पता नहीं चल पाएंगी, तो इसके बाद आप चाहें तो इस delay को और भी कम करके देख सकते हैं, वन मिली सेकंड इसको आप करके देख सकते हैं, तो वन मिली सेकंड में भी हम लोगों की चीज़ यहाँ पर प्रॉपर चलेंगी, तो वन में भी आपका यहाँ पर सब कुछ सही से चलेगा, बट अगर आप यहाँ पर यह delay को हटा देंगे, तो यहाँ पर काम नहीं होगा, ठीक है, अगर ऐसा करेंगे तो actually होगा क्या, हम लोगों का यहाँ पर जो आउटपुट है वो प्रॉपर नहीं आएगा, यहाँ प तो करके देख लेते हैं इसको, हम लोगों ने अगर यहाँ से delay हटाया, तो देखिए, तो यहाँ पर आप देखिए, अगर हम लोग delay नहीं देते हैं, तो क्या होगा, सिर्फ आपकी एक ही display में जो values हैं, वो display होगी, ठीक है, तो मैंने आपको delay कम करने को बोला, इसका यह मत output देखते हैं, तो हम लोगों को सही output मिल जाएगा, ठीक है, तो next, इसके बाद इस सीज को हम लोग अपने hardware में implement करके देख लेंगे, बट उससे पहले यह जो हम लोगों का program है, इसके flexibility के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है, यह जो हम लोगों ने program लिखा है, बिलक इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं, देखिए, हम लोगों ने यहाँ पर फिलाल जो multiplexed 7 segment display है, उसको port D और port C के through control किया है, आप suppose करते हैं कि in future हम लोगों को यहाँ पर जो ports हैं, उनको change करना पड़े, suppose करते हैं port D की जगह, आप लोगों को port B यूज करना प पड़ेगा, और उसके बाद यहाँ पर जो port C है, उसको आपने port D करना पड़ेगा, और जो port D है, उसको B करना पड़ेगा, तो फिलाल यहाँ पर जो code है, वो आपका 8-10 line का ही है, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कोई problem नहीं होगी, but suppose कीजिए, अगर आपका 5-600 lines का code हम लोग यहाँ पर इस program में थोड़ा सा changes करके देख लेते हैं, so program में हम लोगों ने यहाँ पर कुछ changes किये हैं, अपने program की flexibility को बढ़ाने के लिए, तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, हम लोगों ने जो port D register है, इसको नाम दिया है, SSD port, और इसके बाद ज जैसे ही आप लोगों ने यहाँ पर जो ports की pins हैं, इनको भी नाम दिया है, जैसे PC1 को आपने SL1 दे दिया, PC2 को आप लोगों ने SL2 दे दिया, PC3 को SL3 और PC4 को आपने SL4 दे दिया, ठीक है, और इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर main function है, अब main function के अंदर चीज़े वही आप लोगों ने किये, देखिए, यहाँ पर हम लोगों ने सबसे पहले जो array है वो declare किया, और इसमें आप लोगों ने जो 0 से लेके 9 तक के patterns थे, common cathode के लिए उनको store किया, इसके बाद आप लोगों ने जो DDRD है, इसको 0xFF किया, और इसके बाद आप लोगों ने आपर port C ज यह आपका एक infinite loop है, तो इस loop के अंदर आप देखिए, हम लोग यहाँ पर जो register है, उसका नाम यूज नहीं करेंगे, उसकी जगह हम लोग यहाँ पर जो भी उसको हम लोगों ने नया नाम दिया था, वो नाम यहाँ यहाँ पर use करने वाले हैं, तो यहाँ पर आप देख सक और जो SL आपका 1 रहेगा, उसमें value 0 ही रहेगी, तो आपका basically यहाँ पर जो first 7 segment है, वो select हो जाएगी, इसके बाद आप लोग यहाँ पर port D की जगह, SSD port नाम यूज कर रहे हैं, और उसके अंदर हम लोग यहाँ पर digit 1 लिक रहे हैं, तो इसमें basically होगा कि जो digit नाम का array है, उस इसमें जो भी pattern है, उसको हम लोग basically यहाँ पर port D के अंदर दे रहे हैं, तो इससे basically होगा कि आपका जो first वाला 7 segment हो select होगा, और उसके बाद इस line से आप लोगों का जो one है उसका pattern 7 segment में चला जाएगा, और यहाँ पर जो first वाली 7 segment है उसमें one print हो जाएगा, इसके बाद आप हम लोग यहाँ पर 5 milliseconds का delay देंगे, इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर जो second 7 segment display इसको select करना है, तो उसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर SL port है, इसमें SL4, SL3 और SL1 को one one values दी, और SL2 जो है उसमें by default आपको zero value मिलेगी, तो आपका यहाँ पर जो second वाला 7 segment हो select हो जाएगा और इसके बाद आप लोग यहाँ पर second 7 segment में जो data भीजना चाहते हैं, उसको हम लोग यहाँ पर इस line से भीज रहे हैं, यहाँ पर आप SSD port is equal to digit 2 लिख रहे हैं, तो इससे क्या होगा basically आपका जो digit नाम का array है, उसकी जो second element है, उसमें जो pattern होगा, वो pattern हम लोग यहाँ पर port D म हो जाएगा, same ऐसे इसके बाद आप लोगों ने delay दिया, फिर third वाली जो select line है, इसको select किया, फिर इसके बाद आप लोगों ने fourth select किया और इसके बाद database दिया, ठीक है, तो अब यह जो code है, इसमें क्या है, आपकी flexibility कहीं ना कहीं बढ़ रही है, so अब हम लोग यहाँ पर ब port c से connect की, उनको हम लोग port d से connect करना चाते हैं, तो इस case में देखिए हम लोगों को जो main function से उपर चीज़े define की हैं, सिर्फ उनको हम लोग changes करेंगे, नीचे जो main function के अंदर चीज़े हैं, उनको आप लोगों को बहुत ज्यादा है, यहाँ पर change करने की ज़रूरत नहीं है, तो simply आप लोग यहाँ पर जो port d है, उसकी जगह port b लिख लेंगे, और port c की जगह आप यहाँ पर port d लिख लेंगे, और इसके बाद जो sl1 है, इसमें आप pc की जगह आप p d लिख लेंगे, तो इसको p d 1 कर लीजे, इसको आप p d 2 कर लेंगे, इसको आप p d 3 कर लेंगे, और इसको आप ED 4 कर लेंगे तो सिर्फ इतने से changes करने से ही आप लोगों का यहाँ पर सारा काम हो जाएगा आप लोगों को यहाँ पर जो main function है उसके अंदर ज्यादा कोई changes करने की जरूरत नहीं पड़ेगी हाँ यहाँ यहाँ पर आप लोगों को जो port sorry DDR D है इसको DDR B लिखना इसको भी उपर define कर सकते हैं बट यह आप लोगों के उपर है कि कितना ज्यादा flexible आप अपने program को बना सकते हैं तो इतना I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा फिलाल हम लोग यहाँ पर जो भी changes किये थे इसको undo कर लेते हैं क्योंकि simulation में हम लोगों ने चीज़ों को वैसे ही रखना है ठीक है बट simply मैं आपको यहाँ पर समझाना चाहता था इसलिए मैंने यहाँ पर changes किये ठीक है तो इसके बाद इसको हम लोग यहाँ से build कर लेते हैं और next इसके बाद हम लोग यहाँ पर इसको implement करके देख लेंगे तो देखिए यहाँ पर भी आप लोगों को same ही output मिल रहा है जैसा कि आपको पिछले प्रोग्राम में मिल रहा था बट यहाँ पर आप लोगों का जो flexibility है वो हम लोगों ने बढ़ा दी है ठीक है तो next इसके बाद इस चीज़ को हम लोग अपने hardware में implement करके देख लेते हैं यह हम लोगों की multiplexed 7 segment display है और इसको basically हम लोग at mega 8 क through control करने वाले हैं ठीक है तो यहाँ पर हम लोग अलग-अलग delays के corresponding अपने 7 segment में output देखेंगे ठीक है तो initially हम लोग यहाँ पर जो first display है इसमें 1, second में 2, third में 3 और fourth में 4 print करवाना चाहते हैं और initially मैं यहाँ पर जो delay है वो 50 milliseconds ले रहा हो ठीक है तो इसके corresponding अब हम लोग यहाँ पर अपने output को देखते हैं ठीक है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लोगों को जो output मिल रहा है वो एक सांथ नहीं मिल रहा है ठीक है one by one आपका यहाँ पर data transmit हो रहा है और उसके corresponding आपको 1, 2, 3, 4 जो है वो blink होता हुआ दिखाए दे रहा है ठीक है तो अगर आप यहाँ पर 50 की जगर 10 करके देखता हूँ ठीक है इसको हम लोग 10 कर लेते हैं तो फिर से मैं इसको build करता हूँ और उसके बाद फिर से हम लोग इसको यहाँ से प्रोग्राम करते हैं तो अब देखिए हम लोगों ने जैसे ही यहाँ पर delay कम किया वैसे आप देख सकते हैं यह जो duration था हम लोगों की first से second, second से third, third से fourth में switch होने का वो भी कम हो चुका है और थोड़ा सा आपको यहाँ पर जो output है वो भी stable मिल रहा है बट एकदम stable यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो फिर से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं इस delay को और भी कम कर सकते हैं तो मैं फिलाल इसको यहाँ पर 10 स second का delay दिया तो इसके corresponding आप देखिए अब मैं फिट से इसको program करता हूँ तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोगों के exactly 1,2,3,4 यहाँ पर मिल रहा है तो एक बर मैं इस slide को off कर लेता हूँ जिससे आपको थुला सा और अच्छे से दिखे तो यहाँ पर आप देख सक box में लिख सकते हैं next video में हम लोग stop watch बना के देखेंगे अपने multiplex 7 segment display से so बने रहेगा आप मेरे साथ बने रहने के लिए चैनल को subscribe जरूर से कीजिए अपने friends के साथ आप लोग जरूर शेर करें जो इस technology को सीखना चाहते हैं so thank you so much for watching जे हिंद जे भारत